हलो दोस्तों, वन वर्ड में आपका स्वागत है, मेरा नाम वैबाव है और आज का हमारा वर्ड आफ दे है सूधिंग, तो आईए सबसे पहले हम सीखते हैं इस वर्ड को प्रनाउंस कैसे करना है, तो हम बोलेंगे सूधिंग, मेरी साथ रिपीट करिए सूधिंग, तो चलिए, अब हम एक्जामपल लेते हैं और समझते हैं इस वर्ड को सेंटेंस में कैसे उसकरना है, तो हम बोल सकते हैं, हर वर्ड's had a soothing effect, इसका हंदी में मतलब हुआ, उसकी बातें आराम देने वाली थी, अब हम दूसरा एक्जामपल लेते हैं, तो हम बोल सकते हैं, अम से पहली बात तो हमको almond नहीं बोलना है, हमको बोलना है almond, तो इसका मतलब हुआ, बादाम का तेल दर्द मिटाने के लिए प्रिसिद्ध है, तो चलिए दोस्तों, आज आपने सीखा, soothing word का sentence में कैसे use करना है, इसका मतलब क्या होता है, तो आज के लिए इतना ही, अगर आप क कोई वीडियो पसंद आया हो, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, और हमारे चैनल वन वर्ट को सब्सक्राइब कीजिए, तैंक यू